फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में हम लोग indian history के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर अप करेंगे। ये जो हमारा पूरा टारगेट है 5000 क्वेश्चंस का है, यानी कि बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके इस सीरीज़ के माध्यम से कवर अप हो जाएंगे। 2024 का उत्तर प्रदेश पीसीएस का एग्जाम हो या फिर आपका जो समीक्षा अधिकारी का एग्जाम होगा इस साल के अंत तक, या फिर हम बीईओ की बात करें तो इन सबके पॉइंट ऑफ व्यू से ये सीरीज़ बेहद इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर जहाँ कहीं ज़रूरत होगी वहाँ पर ट्रिक को भी मैंने इंक्लूड किया हुआ है। सो चीज़ें एंकर पॉइंट की तरह आपको हमेशा के लिए याद रह जाएं, यानी कि जो आपका एग्ज़ाम है उस एग्ज़ाम में आप किसी भी हालत में चीज़ों को भूले ना, ये पूरी कोशिश रहेगी हर एक वीडियो में। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। आगे बढ़ें इससे पहले बस इतना कहूँगा कि अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं कराए तो तुरंत आप चैनल सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। इसके अलावा जो भी वीडियोस चैनल पर आएँ कंप्लीट देखा करिए, क्योंकि यहाँ पर वीडियो सिर्फ ऐसा नहीं होगा कि आपको क्वेश्चन आंसर मिले, यहाँ पर आपको छोटी-छोटी सी ट्रिक्स के माध्यम से चीज़ों को एट मतलब सेम टाइम, मतलब जो आप जब आप वीडियो देख रहे हो उसी मोमेंट पर चीज़ों को आपको याद करा दिया जाएगा। कोई भी आपका सजेशन हो, कोई भी फीडबैक हो इन वीडियोस के बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि अगर कोई इंप्रूवमेंट करना हो तो उस पर काम किया जा सके। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। आज का जो पहला क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड, ये जो लेख श्रृंखला थी जो कि आपकी 1893-94 में प्रकाशित हुई थी, इसमें सर्वहारा वर्ग के साथ संपर्क से बाहर होने के लिए कांग्रेस की आलोचना की गई थी। अब आपको ये बताना है कि इन लेखों के लेखक कौन थे, यानी कि किसने इन लेखक, लेखों को जो है लिखा था। अब ये अरविंद घोष थे, ये ए ओ ह्यूम थे, ये जी के गोखले यानी कि गोपाल कृष्ण गोखले, या फिर ये थे आपके बी जी तिलक। तो सही आंसर हमारा क्या होगा, अरविंद घोष। अरविंद घोष के द्वारा ये लेख लिखे गए थे न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड। अब ये कांग्रेस की एक आलो जो एक क्रिटिसिज्म था वो करते थे अरविंद घोष। उसका रीज़न ये था कि कांग्रेस हमेशा उस मोमेंट, उस टाइम पर जब 1885 में कांग्रेस बनी थी तो उसका एक पर्पस ये होता था कि अंग्रेज़ों के साथ बस हम पत्राचार के माध्यम से और याचना करते करते, मतलब उनसे बस हम कहें कि प्लीज़ यार ये कर दीजिए, प्लीज़ ये कर दीजिए, उस तरीके से वो डील करती थी। और अरविंद घोष जो थे वो इस चीज़ को बहुत क्रिटिसाइज़ करते थे। तो इन्होंने अपनी इस जो लेख श्रृंखला थी न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड, इसमें इस चीज़ की आलोचना की थी कांग्रेस के रवैये की। चलो इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और उन्हें कालक्रम के अनुसार जो है व्यवस्थित कीजिए। अब इसमें सबसे पहला जो है वो है आपका लाला हरदयाल द्वारा गदर पार्टी की स्थापना। अब यहाँ पर अगर आपको ईयर नहीं पता है तब आप कैसे यहाँ पर इन चीज़ों को अरेंज कर सकते हैं, इसको समझने वाली बात है।
तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं बिना ईयर के कि कैसे हम इसको अरेंज करेंगे। दूसरा है आपका गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना। तीसरा है हिक्की के बंगाल गजट का प्रकाशन और चौथा है आपका सर विलियम जोन्स द्वारा बंगाल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना। ठीक है, अभी मान लीजिए आपको ईयर नहीं पता है, उस मोमेंट पर आप इनको किस तरीके से अरेंज करेंगे। सबसे पहले मैं हिक्की की बात करूं, हिक्की के बंगाल गजट का प्रकाशन, मुझे लगता है इतना आपको आइडिया होगा कि बंगाल गजट जो था वो पहला समाचार पत्र था। अब ये जो समाचार पत्र जब पहला है तो ऑब्वियस सी बात है जब अंग्रेजों ने बक्सर की लड़ाई जीती थी सत्रह सौ चौंसठ में, उसके बाद कुछ टाइम बाद, कुछ साल बाद इसका प्रकाशन हुआ होगा, यानी कि सबसे पुराना तो यही होना है, ये तो एक बात हमें क्लियर होती है। इसके बाद सर विलियम जोन्स द्वारा Asiatic society, Bengal Asiatic society की स्थापना की गई। अब ये जो बंगाल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई सर विलियम जोन्स के द्वारा, अब इतना आपको पता होना चाहिए कि विलियम जोन्स किसके टाइम पीरियड में थे। सो जो आपका वॉरेन हेस्टिंग्स था, पहला गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, उसके टाइम ड्यूरेशन में थे। इसका मतलब ये हो गया ये भी 1780 के आसपास करीब रहे होंगे, 80 या फिर 84 के आसपास। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा क्या होगा, बंगाल गजट होगा। इसके बाद आपका आएगा जो बंगाल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई। इसके बाद अभी तक देखिए हमने किसी ईयर की बात नहीं करी, हम सिर्फ चीज़ों को लिंकअप कर रहे हैं। गोपाल कृष्ण गोखले की बात करें, ये जो है सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की बात करेंगे। अच्छा, ये मुझे लगता है आप लोगों को पता होगा कि गोपाल कृष्ण गोखले ने कौन से कांग्रेस सेशन की अध्यक्षता की थी। तो आपको याद आएगा 1905, 1905 में इन्होंने जो है गोपाल कृष्ण गोखले ने अध्यक्षता की थी आईएनसी की। उसके बाद धीरे धीरे मतलब इनका जो सक्रिय राजनीति थी उससे ये लोग थोड़ा दूर होते चले गए थे, गोपाल कृष्ण गोखले। ठीक है, सो ये उसी ड्यूरेशन की बात कहीं रही होगी सर, जो आपका सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी है इसका एस्टेब्लिशमेंट उसी किन्हीं दिनों में किया गया होगा जब ये बहुत ज़्यादा सक्रिय होंगे। तो इसका मतलब ये हो गया सबसे पहले हमारा तीन आएगा, फिर चार आएगा, उसके बाद दो आएगा। अब एक बचा लाला हरदयाल गदर पार्टी, तो 1913, ये तो मुझे लगता है आपको याद भी होगा। तो उसके बाद आपका आ जाएगा वन, तो थ्री फोर टू वन। अभी देखिए यहाँ पर हमें कोई भी ईयर नहीं पता थे, लेकिन हमने यहाँ पर सही कोड निकाल लिया। कैसे निकाला? चीज़ों को आपस में लिंकअप करके। थोड़ा बहुत तो देखो आपको पढ़ना पड़ेगा, और नहीं पढ़ा है तो ये सारे क्वेश्चंस आप पढ़ते रहो मेरे साथ में, चीज़ें आपको ऑलमोस्ट सब क्लियर हो जाएंगी। अब यहाँ पर हम बात करें ईयर की। सबसे पहले लाला हरदयाल द्वारा गदर पार्टी की स्थापना 1913 में हुई है। गोपाल कृष्ण गोखले ने सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी इसकी स्थापना कब करी है? 1905 में करी है। इसके बाद बंगाल के गजट, सॉरी, जो हिक्की के बंगाल गजट का प्रकाशन है ये कब हुआ है आपका? 1780 में, 1780 में। इसके बाद सर विलियम जोन्स द्वारा बंगाल एशियाटिक सोसाइटी इसकी स्थापना करी गई सत्रह सौ चौरासी में। यानी कि सबसे पुराना इवेंट हुआ आपका जो थर्ड वाला है, इसके बाद आएगा फोर्थ वाला, उसके बाद आएगा आपका सेकंड वाला, उसके बाद आएगा वन वाला। ये यहाँ पर हमारा कोड रहेगा थ्री फोर टू वन। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अब।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, इसमें आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित नेताओं में से किसने कहा कि मैं तो एक भारतीय नगाड़ा हूँ जिसका कार्य सोते हुए को जगाना है ताकि वे अपनी मातृभूमि के लिए जागें और कार्यरत हो सकें। अब ये जो आप देख रहे हो कि एक आ, मतलब व्यक्ति है जो इस तरीके से कह रहा है कि भाई मैं तब तक मानूँगा नहीं जब तक कि ये जो भारतीय हैं जो सो रहे हैं इनको जगाया ना जा सके। सो ये कहा था किसने? एनी बेसेंट ने, ठीक है, किसी और ने नहीं कहा था, ये एनी बेसेंट ने ये बात बोली थी कि मैं तो एक भारतीय नगाड़ा हूँ जिसका कार्य सोते हुए को जगाना है। अच्छा, कमेंट सेक्शन में बताना एनी बेसेंट क्या इंडिया की थी या फिर ये फॉरेन की थी और कहाँ की थी, क्या इन्होंने काम किया, क्यों इनका इतना नाम है इंडिया के जो हिस्ट्री है उसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि किसने कहा कि जब तक यह तीसरी शक्ति अथवा इंग्लैंड यहाँ है हमारे सांप्रदायिक मतभेद हमेशा हमें परेशान करते रहेंगे। क्या ये महात्मा गांधी थे, पंडित नेहरू थे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे, या फिर ये थे आपके, मतलब इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर हमारा क्या आएगा? महात्मा गांधी। ये जो स्टेटमेंट इन्होंने दिया था कि जब तक ये जो तीसरी शक्ति है यानी कि जो यहाँ पर अंग्रेज हैं, तो जब तक ये यहाँ पर रहेंगे हमारे सांप्रदायिकता वाले जो मतभेद हैं, सांप्रदायिक मतभेद हैं, ये हमेशा हमें परेशान करेंगे। ये इन्होंने तब कहा जब लुई फिशर के साथ में इनका इंटरव्यू चल रहा था, उस मोमेंट पर इन्होंने ये वाली बात कही थी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि किन दो नेताओं ने भारत में दौरा कर सामाजिक उत्थान का कार्य किया। गांधी के बारे में तो आपको पता है, महात्मा गांधी ने ऑलमोस्ट पूरे हिंदुस्तान का दौरा किया था। उसके बाद फिर ये सक्रिय आंदोलन में, मतलब सक्रिय जो राजनीति थी उसमें शामिल हुए थे, धीरे धीरे आंदोलन में शामिल हुए थे। तो ये तो बात क्लियर है कि गांधी तो होगा ही होगा। इसके बाद सिमिलर अगर हम बात करें तो तिलक, तिलक ने भी पूरे हिंदुस्तान का ऑलमोस्ट भ्रमण किया था और दौरा करके इन्होंने जो है सामाजिक जो उत्थान था उसका काम किया था। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या आएगा यहाँ पर? ऑप्शन ए यानी कि गांधी और तिलक। ये काम तिलक ने पहले किया था, गांधी ने बाद में इस काम को किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। इसमें पूछा गया है कि लाला लाजपत राय से रिलेटेड ये जो स्टेटमेंट आपको दिए हुए हैं, इन स्टेटमेंट में से आपको बताना है कि कौन सा सही उत्तर है। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर है कि प्रारंभ में वे असहयोग नीति के पक्ष में नहीं थे, किंतु बाद में वे गांधी के पक्ष में हो गए। दूसरा है स्वराज पार्टी के गठन में लाला लाजपत राय भी शामिल हुए। ये दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर एकदम करेक्ट हैं, कोई भी इसके अंदर डाउट नहीं होना चाहिए। अब अगर पहले स्टेटमेंट की बात करें, पहला स्टेटमेंट यह है कि प्रारंभ में असहयोग नीति के पक्ष में नहीं थे, ये वाली बात सही थी, लेकिन बाद में वो गांधी के पक्ष में होगा, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि सितंबर 1920 में कलकत्ता में एक विशेष सत्र हुआ इंडियन नेशनल कांग्रेस का, जिसके अध्यक्ष कौन थे आपके? लाला लाजपत राय। और उसी सत्र में जो है आपका ये जो असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव था इसको पारित किया गया। इस तरीके से पहला स्टेटमेंट सही है। सेकंड स्टेटमेंट की बात करें, इसमें स्वराज पार्टी के बारे में दिया हुआ है। अब जब आपका जो चौरी चौरा वाला कांड हुआ था तो चौरी चौरा के कांड के बाद ये डिसाइड करा महात्मा गांधी ने कि आगे हम कैरी ऑन नहीं करेंगे जो असहयोग आंदोलन है। सो उन्होंने उसको पोस्टपोन किया। इनके इस निर्णय के खिलाफ थे सारे लोग, मतलब ऑलमोस्ट सारे लोग इनके इस निर्णय के खिलाफ थे, क्योंकि सब कुछ एकदम सही जा रहा था। बट गांधी का जो एक अपना नज़रिया था वो भी अपनी जगह ठीक था। उन्होंने कहा कि जब हिंसा नहीं करनी तो नहीं करनी, ठीक है, और उसके लिए कोई और दूसरी चीज़ नहीं हो सकती। तो उस मोमेंट पर स्वराज पार्टी का गठन किया गया। इसमें सी आर दास शामिल थे, इसके अलावा आपके मोतीलाल नेहरू इसके अंदर शामिल थे जो इसके फाउंडिंग फादर्स थे। इसके अलावा लाला लाजपत राय ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था इसके गठन में। तो ये स्टेटमेंट भी यहाँ पर सही है। अच्छा, यहाँ पर एक बात और याद रखनी है कि जब ये आपका सी आर दास की डेथ हो जाती है 1925 में, 1925 में सी आर दास की डेथ हो गई। उसके बाद लाला लाजपत राय और पंडित मदन मोहन मालवीय इनके बीच में डिस्प्यूट हुआ। किस बात के लिए डिस्प्यूट हुआ? पहला तो ये कि सत्ता का बंटवारा किस तरीके से होगा, दूसरा जो सांप्रदायिकता का मुद्दा था, इन दो मुद्दों पर लाला लाजपत राय और पंडित मदन मोहन मालवीय इनके बीच में डिस्प्यूट हुआ और फाइनली इन्होंने जो है छोड़ दिया ये, मतलब स्वराज पार्टी को इन्होंने छोड़ दिया था। चलो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मतलब यहाँ पर हमारे दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि किस पहले अध्यक्ष ने औपचारिक विग त्याग कर गांधी टोपी पहनकर जो है सदन की अध्यक्षता की थी? तो ये थे आपके जी वी मावलंकर, इन्होंने सदन की अध्यक्षता की थी और जो अंग्रेजी टोपी थी उसको हटा दिया था, मतलब विग को हटा दिया था और गांधी टोपी पहनकर इन्होंने अध्यक्षता की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर आपको दो स्टेटमेंट दे रखे हैं, आपसे पूछा गया है कि सही कौन सा होगा। नीचे आपको ये कोट दिया हुआ है, ठीक है, तो कोट में आपको बताना है देखिए कि कौन सा सही होगा। पहला है आपका जुलाई उन्नीस सौ बावन, जुलाई उन्नीस सौ बावन में जे बी कृपलानी ने किसान मजदूर प्रजा पार्टी का गठन किया। अब ये स्टेटमेंट हमारा है इनकरेक्ट। क्यों इनकरेक्ट है? क्योंकि जो ईयर ऑफ फॉर्मेशन यहाँ पर दे रखा है 1952, ये यहाँ पर इनकरेक्ट है, इट शुड बी 1951। उन्नीस सौ इक्यावन में जे बी कृपलानी ने किसान मजदूर प्रजा पार्टी का गठन किया। अब देखो, इसको अगर आपको याद रखना है कि कृपलानी ने ही किया, भाई इस वाले क्वेश्चन में तो स्टेटमेंट वाइज आया है, कहीं अगर आपको सिंपल सा एक क्वेश्चन मिले जिसमें आपको चार विकल्प दिए जाएं और आपसे पूछा जाए कि किसान मजदूर प्रजा पार्टी इसका गठन किसने किया, उसमें आपको जे बी कृपलानी का नाम दिखेगा। अब एक चीज़ आप याद रखो, चाहे हम किसान की बात करें, चाहे हम मजदूर की बात करें या फिर हम आम प्रजा की बात करें, इन सबको क्या चाहिए? इन सबको चाहिए कृपा। कृपा किसकी? जो रूलर होगा उसकी, चाहे वो कोई राजा हो, चाहे वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री में चुने गए प्रधानमंत्री हों, इनकी कृपा तो सबको चाहिए। और आज की डेट में हमारे प्रधानमंत्री जी की कृपा ना तो किसानों पे है, ना मजदूरों पे है, ना ही आम जनता पे। आम जनता के लिए महंगाई बहुत बढ़ गई है, मजदूरों की बात करें तो मजदूरी कम मिलती है और महंगाई तो चरम सीमा पे है ही। वहीं किसानों की बात करें, वो तो एक साल तक दिल्ली के बाहर बैठे रहे, उनकी बात नहीं सुनी गई।
120 के आसपास किसान शायद उसमें हताहत हुए थे, उन्होंने अपनी जान जो है वो गंवाई थी उस पूरे आंदोलन में, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से फाइनली आप याद रख सकते हो। जैसे ही आप कृपलानी देखोगे तो बस आपको कृपा याद रखना है कि भैया किसान को भी कृपा चाहिए, मजदूर को भी चाहिए और प्रजा को भी चाहिए। इसलिए किसान मजदूर प्रजा पार्टी, इसका जो फॉर्मेशन हुआ होगा उसमें कृपलानी जी का सहयोग रहा होगा। सो पहला स्टेटमेंट तो हो गया हमारा इनकरेक्ट। दूसरा स्टेटमेंट है पीसी घोष और टी प्रकाशम, इन्होंने किसान मजदूर प्रजा पार्टी मतलब से ये लोग भी अटैच थे। तो ये वाली बात एकदम सही है, चाहे हम बात करें पीसी घोष की या फिर टी प्रकाशम की, तो ये दोनों ही जो थे ये किसान मजदूर प्रजा पार्टी के सदस्य थे, ठीक है। 1952 में सोशलिस्ट पार्टी और किसान मजदूर प्रजा पार्टी, इन दोनों का विलय हुआ, जिसके बाद प्रजा सोशलिस्ट पार्टी इसका गठन हुआ है। ये एक पॉइंट आपको और याद रखना है। क्या याद रखना है, जब हम उन्नीस सौ बावन की बात करते हैं तो एक तो पार्टी ये ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में थी, किसान मजदूर प्रजा पार्टी, दूसरी एक और पार्टी थी, इसका नाम था सोशलिस्ट पार्टी, ठीक है, सोशलिस्ट पार्टी। इन दोनों पार्टी का मर्जर हुआ और मर्जर होने के बाद जो पार्टी सामने आई उसमें यहाँ से लिया गया प्रजा और यहाँ से लिया गया सोशलिस्ट, तो प्रजा सोशलिस्ट पार्टी नाम से एक नई पार्टी सामने आई 1952 में। तो आपसे ये ईयर पूछा जा सकता है कि प्रजा सोशलिस्ट पार्टी कौन से सन में बनी, तो आपको याद रखना है कि 1952 में। अच्छा, इस वाले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा हमारा, केवल दो, क्योंकि पहला स्टेटमेंट तो इनकरेक्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि निम्न में से किस तिथि को भारतीय संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की डेथ हुई। अब ये डेथ हुई है आपकी 6 दिसंबर 1956 को, 1956 में। इसके बाद आज के अपने इस सेशन के आखिरी क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि कौन से प्रसिद्ध भारतीय जो थे वो गुरुदेव के नाम से जाने जाते थे। ये रविंद्रनाथ टैगोर थे, सी राजगोपालाचारी थे, ये लाला लाजपत राय थे या फिर बी आर अंबेडकर। तो मुझे लगता है आप सबको बहुत अच्छे से पता होगा कि हम किसकी बात कर रहे हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं अपने गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर की, ठीक है। अच्छा, इनकी एक कृति थी गीतांजलि, जिसको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित करा गया था 1913 में, 1913 में। इस पॉइंट को यहाँ पर आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए फिर आज के इस वाले सेशन को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये सेशन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जहाँ कहीं ज़रूरत थी वहाँ पर ट्रिक का इस्तेमाल किया गया है और जहाँ पर नहीं थी तो वहाँ पर ज़बरदस्ती कोई ट्रिक नहीं बनाई गई है। मेरा पर्पज़ सिर्फ इतना है कि आपका जो भी आने वाला एग्ज़ाम हो उसमें आप पूरा बेनिफिट उठा पाएँ इन क्वेश्चंस को पढ़ने का। Thank you so much.